नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और आज इस सेशन में हम चर्चा करेंगे कि ये जो farmer protest जो 13 फरवरी से शुरू हुआ है, आखिर वो क्यों है, क्या उनके पीछे के कारण हैं, क्या हमारे किसान भाइयों के क्या डिमांड्स हैं और सरकार का क्या कहना है उसके ऊपर, और मामला कहां नहीं बन पा रहा है, क्यों ये विवाद बढ़ रहा है, क्यों रबर की गोलियां चल रही हैं, काफी सारे विजुअल्स हमको दिख रहे हैं, नजर में आ रहे हैं। इस सब के बारे में हम एक कंप्लीट चर्चा करेंगे और कोशिश करेंगे कि हमको पूरा इशू समझ में आ पाए कि आखिर ये इशू है क्या। आइए शुरू करते हैं। तो देखिए, farmers protest, ये दिल्ली चलो 2.0, हमने 2.0 क्यों कहा है? क्योंकि पिछले के पिछले वर्ष यानी कि 2020 और 21 में ही ये प्रोटेस्ट ऑलरेडी हो चुके हैं। सन 2019 में भारत सरकार फार्म लॉज लेकर के आई थी। तीन फार्म लॉज लाए गए थे जिसके तहत सरकार का यह कहना था कि अब जरूरी नहीं है कि किसान अपना जितना भी जो भी सामान है वो मंडियों में जाकर के ही बेचे, वो डायरेक्ट सीधे किसी प्राइवेट कंपनी को भी बेच सकते हैं। इसको आसान भाषा में बताते हैं। नवंबर 19 में सरकार एक लॉ लाई जो कि अभी तक की जो व्यवस्था चल रही थी उसको बदल रहा था। अब सवाल आता है, अभी तक क्या व्यवस्था चल रही थी जो बदली जा रही थी? व्यवस्था यह होती है, जैसे मान लीजिए मैं एक किसान हूं और मैंने मान लीजिए 100 कुंटल गेहूं मैंने अपने खेत से पैदा किया। वो 100 कुंटल गेहूं क्या होता है, हम मंडी में ले जाकर के, हर शहर में एक थोक मंडी होती है, हर शहर में एक थोक मंडी होती है, उस थोक मंडी में जाकर के वो 100 कुंटल गेहूं मैंने मंडी में जाकर के बेच दिया। अब मंडी वालों के ऊपर होता है कि वो मुझे क्या रेट दे रहे हैं। वो हो सकता है मुझे पांच रुपए कुंटल, दस रुपए कुंटल या पच्चीस रुपए कुंटल, डिपेंड करता है कि वो कितना गेहूं का रेट मुझे मिल रहा है। कुंटल की बात हो रही है, जैसे एक आइडिया है, मतलब वैसे जो रेट मिलता है वो लगभग ऐसे होता है, सौ रुपए, डेढ़ सौ रुपए, दो सौ रुपए कुंटल, ऐसे करके रेट होता है। और ज्यादा भी होता है, प्रति कुंटल रेट ज्यादा होता है तो दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ तक की प्रति कुंटल रेट जाता है। तो मैंने मंडी में जाकर के, फायदा क्या होता है मंडी का कि मैंने मंडी को जाकर के एक साथ दे दिया मैंने मंडी को, तो अब वहां से मुझे फिर सोचना नहीं है कि मुझे अपना सौ कुंटल गेहूं मैं कहां कहां बेचूंगा। तो ये एक आराम होती थी मंडी में। सरकार ने ये बोला कि देखिए ऐसा है, अब हम ये अलाउ कर दे रहे हैं, ये बात है नवंबर 2019 की, आपको साहब मंडी जाकर के अपना माल नहीं बेचना है, आप चाहें तो मंडी जाएं और चाहें तो आप डायरेक्टली कॉर्पोरेट्स को बेच सकते हैं। इसका अर्थ क्या हुआ? फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ब्रिटानिया ब्रेड है, ब्रिटानिया को अगर अपनी ब्रेड बनानी है तो उसको मंडी में जाना पड़ेगा, वहां से उसको गेहूं खरीदना पड़ेगा और वो गेहूं से फिर मैदा बनाएगी, फिर ब्रेड बनाएगी। माने आवश्यकता तो ब्रिटानिया को भी बहुत सारे गेहूं की है। अभी क्या होता है, वो मंडी से खरीदती है। ब्रिटानिया जो है अभी मंडी से अपना गेहूं खरीदती है, और मंडी में गेहूं कहां से आता था? किसान देता था। तो मान लीजिए होता यह था कि किसान ने मान लीजिए दो सौ रुपए कुंटल अपना गेहूं मंडी में बेचा और ब्रिटानिया ने मंडी से वही गेहूं जो है वो तीन सौ या साढ़े तीन सौ रुपए कुंटल में ब्रिटानिया ने उठा लिया।
तो किसान ने वो गेहूँ कितने में बेचा था? दो सौ रुपए कुंटल में। ब्रिटानिया ने कितने में खरीदा उस गेहूँ को? तीन सौ या चार सौ रुपए कुंटल में। तो सरकार का 2000 नवंबर 2019 में यह कहना था कि देखिए साहब ऐसा है, अब हम मंडी को जो बीच का बिचौलिया है हम उसको हटा देते हैं, वो रहेगी, लेकिन आप जरूरी नहीं है कि आप सारा माल मंडी को बेचिए। किसान चाहे तो डायरेक्टली प्राइवेट कंपनीज को भी बेच सकता है। माने किसान ने डायरेक्टली 100 कुंटल गेहूँ अपना ब्रिटानिया को बेच दिया। ब्रिटानिया को क्या फायदा होगा इससे और किसान को क्या फायदा होगा, समझते हैं। किसान अभी तक बेचता था दो सौ रुपए में, ब्रिटानिया खरीदती थी वहाँ से उसी मंडी से साढ़े तीन सौ चार सौ रुपए में। अब मान लीजिए डील ये सेट हो गई कि ब्रिटानिया ने बोला कि ठीक है हम आपसे तीन सौ रुपए कुंटल में खरीद लेंगे। तो किसान को क्या फायदा हुआ? किसान दो सौ रुपए कुंटल में मंडी में बेचता था, अब उसी गेहूँ का किसान को तीन सौ रुपए कुंटल मिलेगा। ब्रिटानिया को क्या फायदा हुआ? ब्रिटानिया को फायदा हुआ कि भाई जो गेहूँ उसको साढ़े तीन सौ चार सौ रुपए कुंटल मंडी से मिलता था, अब उसको वो तीन सौ रुपए में मिल रहा है। नुकसान किसका हुआ? मंडी का। मतलब बीच का जो, जो बीच की चीज है उसको थोड़ा एलिमिनेट करने की कोशिश करी गई। तब तो ये फार्म लॉज आए थे 2019 में, इसके अगेंस्ट पहला farmer protest. आप सोच रहे होंगे ये फिर farmer protest क्यों हुआ? देखिए वो इसको ब्रीफ में बता देते हैं 30 सेकंड में। लोगों ने सोचा शायद इससे मंडी गायब हो जाएँगी, शायद बड़े-बड़े जो कॉर्पोरेट प्लेयर्स होंगे फिर शायद वो किसानों को परेशान करें, वो शायद मंडी से भी कम दाम दें। तो इन कई सारे शायद इसमें बीच में थे, जिस कारण से किसानों ने इस आ, के तहत प्रोटेस्ट किया और यहाँ पर ये तीन फार्म लॉज हटा दिए गए, तो वो पूरी तरीके से रिपील कर दिए गए थे। तो क्या सवाल, प्रश्न ये उठता है, क्या ये दिल्ली चलो 2.0, क्या ये पिछले वाले प्रोटेस्ट का दोबारा से रिसर्जेंस है? क्या यही प्रोटेस्ट दोबारा उठ करके आ रहा है? इसका उत्तर है बिल्कुल नहीं। अब की जो डिमांड है वो बिल्कुल अलग है। आइए तो अब हम शुरू करते हैं दिल्ली चलो 2.0। एक जिस्ट में आपने पहले क्या हुआ था ये समझ लिया होगा। अब देखिए तो हम क्या देखेंगे कि भारतीय farmers क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और जब मैं भारतीय farmers कहता हूँ तो यहाँ मेनली पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी के फार्मर। वेस्टर्न यूपी का मतलब हो गया आपका नोएडा, मेरठ, इस साइड का जो एरिया है, इस जोन के farmers इसको प्रोटेस्ट कर रहे हैं। पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी वाला जो farmers हैं वो इसको प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उनकी डिमांड क्या है और फिर हम उनका एनालिसिस करेंगे उनकी डिमांड कितनी सही या कितनी गलत, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो देखिए ये दूसरा फार्म, ये दूसरा farmers protest है। पहले 2020-21 में हुआ था जो कि कैंसिल कर दिया गया था सरकार ने, फिर उसको एक साल से ऊपर, आपको बता दें ये farmer protest कम टाइम के नहीं चलते हैं, ये एक साल से भी ऊपर तक ये farmer protest चला था। और अभी फिर से यहाँ पर क्या हुआ है, दो मंच हैं, क्या नाम है उनका, एक है किसान मजदूर मोर्चा और दूसरा है संयुक्त किसान मोर्चा। किसान मजदूर मोर्चा और संयुक्त किसान मोर्चा, इन दोनों मजदूर, ये सबसे बड़े किसान संघ हैं, इनसे तकरीबन 200 किसान यूनियन जुड़ी हुई हैं। तो इन दोनों के बैनर के अंतर्गत जितनी भी किसान यूनियन आती है और उन किसान यूनियन से जितने भी किसान जुड़े हैं वो सब अब 13 फरवरी को उन्होंने बोला था कि साहब हम दिल्ली मार्च करेंगे। तो दिल्ली वो मार्च करने जा रहे थे तो दिल्ली के सारे जितने भी बॉर्डर थे उनको सील कर दिया गया, वहाँ पर इंटरनेट बंद कर दिया गया है, दिल्ली बॉर्डर्स को सील कर दिया गया है और अब जाहिर सी बात है किसानों को भी तकलीफ हो रही है और वहां पे आसपास जो लोग रहते हैं उनको भी तकलीफ हो रही है। लेकिन हम देखते हैं कि आखिरकार दिल्ली आ क्यों रहे थे, इनकी डिमांड्स क्या हैं, इसकी बात करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज समझिए, यहां पर कहते हैं एक चीज होती है एमएसपी, यानी इनका कहना है कि हमको एमएसपी की गारंटी करिए। अब साहब एमएसपी क्या होता है ये समझिएगा। देखिए, एमएसपी का अर्थ यह होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। इसका अर्थ यह हुआ कि जैसे मान लीजिए मैं एक किसान हूं और मैंने गेहूं उगाया। अब मान लीजिए मेरे गेहूं की कीमत 100 क्विंटल मैंने गेहूं उगाया। अब मुझे गेहूं का ना एक पर्टिकुलर दाम मिलना चाहिए था। अब सरकार क्या कहती है, ये दाम कितना मिलना चाहिए था? सरकार कहती है कि आपको जितना भी, मान लीजिए आपकी, आपका जितना भी खर्चा आया है आपको वो 100 क्विंटल गेहूं उगाने में, हम उसका 150% हम आपको पैसा दे देंगे। यह होता है एमएसपी। लेकिन ये इतना भी सिंपल नहीं है, थोड़ा सा इसमें और भी है, समझिएगा। एमएसपी कब मिलता है? देखिए, एमएसपी मिलता है अगर मान लीजिए किसान है, उसने 100 क्विंटल गेहूं उगाने में मान लीजिए उसका खर्चा 50 रुपए का आया है, ठीक है, मान लीजिए एक सिर्फ हम एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, 100 क्विंटल गेहूं उगाने में उसका खर्चा मान लीजिए 50 रुपए का आया है। अब अगर मान लीजिए जब वो मार्केट में जाता है और मंडी में उसको 50 रुपए से भी कम दाम मिलता है, तो ये तो नुकसान हो जाएगा ना उसका, उससे ज्यादा पैसा तो वो उसे उगाने में लगा चुका है, तो आखिरकार वो उससे कम पैसे में, मान लीजिए उसने लगाया था 50 रुपए और मंडी वाले कह रहे हैं देखो साहब ऐसा है हम आपको 40 रुपए में हम आपसे ये खरीदेंगे, तो ये तो किसान को बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो जब ऐसी सिचुएशन होती है, जब कि मार्केट में दाम इतना कम चला जाता है कि किसान की अपनी जो उसने लागत होती है वो भी नहीं निकल पाती है, तो जाहिर सी बात है नुकसान में तो कोई भी काम नहीं करेगा ना। तो इसीलिए सरकार एक कंसेप्ट लेकर के आई है एमएसपी। ये कंसेप्ट नया नहीं है, काफी पुराना है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। इसका, इसको निकालते कैसे हैं? इसको निकालने के दो तरीके होते हैं। देखिएगा, एमएसपी निकालने के दो प्रकार होते हैं, कैसे एमएसपी निकाला जाता है इसके ऊपर हम जरा चर्चा करेंगे। और आप, बहुत जरूरी है कि आप इस चीज को समझिए क्योंकि सारी प्रॉब्लम ही इसी के अराउंड घूम रही है, सारी प्रॉब्लम एमएसपी के अराउंड घूम रही है। देखिए, सबसे पहले एमएसपी क्या हुआ? एमएसपी होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। अब ये कैसे निकालते हैं ये समझिए, इसके दो तरीके होते हैं। एमएसपी निकालने का तरीका होता है, तरीका नंबर एक, जरा हम इधर रखेंगे तरीका एक और उधर रखेंगे तरीका दो। तरीका एक समझिए, सरकार कहती है कि आपका जितना भी पैसा लगा हुआ हो, आपका जितना भी पैसा लगा हुआ हो उस पर्टिकुलर फसल को पैदा करने में, जैसे गेहूं है तो आपका गेहूं के बीज खरीदने में जितना पैसा लगा हो, फिर आपने उसमें पेस्टिसाइड इस्तेमाल करे होंगे, इस तरीके की जितनी भी चीजें आपने, आपने आ, काफी सारा आपने इरिगेशन के लिए बिजली का पैसा दिया होगा, इस तरीके से जितना भी पैसा, मतलब आप समझ लीजिए गेहूं पैदा करने में जितना भी बिल आपका बना है, कुल मिला के आपकी बिल की वैल्यू निकाल लेती है सरकार। कहती है आप अपने बिल की वैल्यू निकाल दो कि साहब आपका कितना पैसा खर्च हुआ है इस गेहूं को उगाने में। फिर कहती है सरकार कि आप ऐसा करिए, अब आपके घर परिवार भी उसमें काम कर रहा होगा ना। अब घर परिवार के जब लोग उसमें काम करते हैं तो हम लोग उनको पैसा तो देते नहीं है। मैं किसान हूं, मान लीजिए मेरा भाई, मेरे पिताजी और मान लीजिए मेरी बहन, हम सब लोग मान लीजिए खेत में काम करते हैं, तो उसका पैसा मैं उनको थोड़ी ना दूंगा। तो अब ये कहते हैं कि लेकिन अगर मान लो उनकी जगह कोई और लेबर आता, मान लो मैं और मेरा भाई खेत में काम करते हैं, तो अगर मान लीजिए मेरे भाई की जगह अगर मैं कोई और लेबर रखता तो लेबर एक दिन का कितना पैसा लेता, उस हिसाब से जोड़ लिया जाता है कि कितने लोगों ने खेत में काम किया है, उनका कुल मिलाकर के कितना लेबर कॉस्ट होगी, उसको भी इसमें जोड़ लेते हैं, माने फैमिली लेबर उसको बोलते हैं। बिल भी जोड़ते हैं और फैमिली लेबर भी जोड़ लेते हैं, तो फैमिली लेबर को भी पैसे में कन्वर्ट करते हैं। और उसके बाद जो टोटल पैसा आता है उसका डेढ़ सौ परसेंट कर देते हैं या डेढ़ से मल्टीप्लाई कर देते हैं। यही होता है साहब एमएसपी, ठीक है, यही होता है एमएसपी, ठीक, यही होता है एमएसपी। तो अब एग्जाम्पल के तौर पर समझिए, मान लीजिए क्या हुआ कि हमारा पूरा खा, पूरा मैं एक मैं एक सौ क्विंटल गेहूं की बात करता हूं, ठीक है। सौ क्विंटल गेहूं उगाने के लिए जस्ट एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, नंबर ऐसा आप किसानी परिवेश से होंगे तो आप उसको लगेगा हम इतना कम नंबर क्यों बोल रहे हैं, तो बस ये हम एक समझने के लिए नंबर ले रहे हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमने सौ क्विंटल गेहूं उगाया, मान लीजिए, अब इसमें आप हमारा खर्चा आया पांच हजार रुपए का मान लो, ठीक है, और फैमिली लेबर हमारा लगा कि हमने ये निकाल लिया, ये हमारा पांच हजार खर्चा इधर आया और फैमिली लेबर हमारा पांच हजार का फैमिली लेबर लगा, तो कुल मिला के ये कितना हो गया दस हजार। तो सरकार जब सौ क्विंटल गेहूं हमसे खरीदेगी तो ये कितना हो जाएगा, दस हजार इंटू डेढ़ माने पंद्रह हजार हो जाएगा, ठीक है। तो सरकार एमएसपी ऐसे कैलकुलेट करती है। अब समझिएगा, एक दूसरा भी तरीका होता है, उसमें क्या होता है, उसमें आप बिल की कीमत जोड़ते हैं, साथ में आप फैमिली लेबर की कीमत जोड़ते हैं, साथ में जो आप औजार वहां इस्तेमाल कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं ट्रैक्टर इस्तेमाल कर रहा हूं, मैं ट्रैक्टर इस्तेमाल कर रहा हूं, मैं वो जमीन इस्तेमाल कर रहा हूं जहां जो मेरी जमीन है, लेकिन मैं अपनी जमीन के ऊपर भी तो काम कर रहा हूं। तो मेरा ट्रैक्टर अगर मैं किसानी नहीं कर रहा होता और अगर वो ट्रैक्टर मैंने किसी को रेंट पे दिया होता तो मुझे एक दिन का किराया कितना मिलता, इसी या महीने का किराया कितना मिलता। उसी प्रकार से अगर ये जमीन जिस पे मैं खेती कर रहा हूं, अगर मैं खेती नहीं कर रहा होता और अगर ये जमीन मैंने किसी को किराए पर दी होती तो मुझे कितना किराया मिलता उससे, उस जमीन का, जमीन का, ट्रैक्टर का और जितने भी टूल्स मैं इस्तेमाल करता हूं उन सबका अगर मैं अपने खुद के काम में ना लगा करके अगर मैंने किराए पे दे दिया होता तो, तो मुझे कितना पैसा मिलता। तो उसी को बोलते हैं। दूसरे तरीके में क्या करते हैं, इसको भी ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है, दूसरा तरीका यह होता है, फॉर एग्जाम्पल पांच हजार मान लो मेरा गेहूं को पैदा करने का बिल आया है, पांच हजार मेरा लेबर की कीमत आई है और दो हजार मान लो मेरा रेंट आया है, तो ये कितना हो गया, पांच पांच दस दो बारह, और मल्टीप्लाई इसमें भी डेढ़ से ही करते हैं, यानी इस केस में एमएसपी कितना हो जाएगा, अट्ठारह हजार। सारे फसाद की जड़ यही है, सारे फसाद की जड़ यहां पर है।
फार्मर एसोसिएशन, और ये दोनों ही तरीके एकदम सही हैं, ये इकोनॉमिकली मान्य है, अलग अलग कंट्रीज अलग अलग तरीका फॉलो करती हैं। इंडिया फॉलो करता है ये, हमारे किसान चाहते हैं कि फॉलो किया जाए तरीका ये। आप अंतर समझ पा रहे हैं क्यों फॉलो किया जाए? वो उनका कहना है कि साहब ये भी तो तरीका होता है, क्योंकि ऐसा अगर करेंगे तो उसी क्रॉप का एमएसपी और बढ़ जाएगा, उसी क्रॉप पे ऊपर अब उनको ज्यादा एमएसपी मिलने लगेगा जिसपे उनको पहले कम मिल रहा था। तो सबसे बड़ा मुद्दा यहां पर इस एमएसपी का है कि इस केस में कैसे एमएसपी मिलता है और इस केस में क्या होता है। इस केस में एक पार्ट और एक्स्ट्रा मान लिया जाता है कि जो जमीन आप, जिसपे आप, ये आप ही, भले वो मेरी जमीन हो, उस पर जैसे मान लो मेरा घर है, अभी मैं इस पे रह रहा हूं, लेकिन अगर मैं इस पे नहीं रह रहा होता तो मेरे पास में क्या हर महीने मान लो करीब चालीस हजार रुपए किराए का आ रहा होता, तो फिर चार महीने में ये कितना पैसा हो गया होता, एक लाख साठ हजार, या पांच महीने में दो लाख हो गया होता, तो उसको भी फिर मैं इसमें ऐड कर रहा हूं। ये है। तो अभी एक डिमांड तो ये है कि भाई देखिए एमएसपी आपको बढ़ाना चाहिए, ये बेसिकली इनका कहना है दूसरा तरीका इस्तेमाल करना चाहिए। पहली डिमांड इनकी ये है। दूसरा इनका यह है कि देखो ऐसा है, भारत में इस समय एमएसपी बाईस फसलों में बाईस प्लस वन, एक गन्ना होता है उस पर एमएसपी नहीं बोलते, उस पर एफआरपी बोलते हैं उस पर। तो इनका कहना है कि देखिए ऐसा है, आप हमको गारंटी दीजिए कि आप एमएसपी पहली चीज तो सब पे देंगे। भारत में एमएसपी के अंतर्गत कवर होती है बाईस क्रॉप, लेकिन इन सारी बाईस पे मिलता नहीं है, मिलता है कम क्रॉप पे मिलता है, चार से आठ क्रॉप पे मिलता है, डिपेंड करता है किस जगह पर किस राज्य में क्या एमएसपी मिल रहा है। तो अभी क्या है, इनका कहना है कि आप एक लीगली बाइंड होना चाहिए सरकार को कि उसको एमएसपी देना ही पड़ेगा। अब बात आती है कि कहां तक ये सारी डिमांड जो है वो क्या-क्या डिमांड सही है। करंट डिमांड क्या है? पहली चीज है लीगल गारंटी दीजिए आप हमको, बाइंडिंग अश्योरेंस। और बाइंडिंग अश्योरेंस कब होगी? जब कोई लॉ आ जाएगा एमएसपी के ऊपर। तो ये कहते हैं कि आप बाइंडिंग अश्योरेंस दीजिए कि एमएसपी कवर होगा ही, सभी क्रॉप्स के ऊपर एमएसपी कवर होगा, लीगली बाइंड करिए। सरकार कहती है कि देखिए भारत के पास में इतना पैसा नहीं है, अगर हम लीगली आप हम लीगली बाइंड हो गए एमएसपी देने के लिए तो फिर ये पैसा कहां से आएगा? पैसा आता है टैक्स का पैसा। टैक्स का पैसा इतना है ही नहीं कि जिससे कि देश भर के सारे किसानों को एक फिक्स एमएसपी दिया जा सके। तो ये एक बहुत बड़ी दुविधा हो जाएगी, अगर ये देना पड़ेगा तो ये प्रॉब्लम में फंस जाएंगे हम, क्योंकि फिर लीगल बाउंडेशन होगी तो फिर पैसा कहां से आएगा उस चीज का। उसका बर्डन सरकार का कहना है कि वो किसके ऊपर आएगा, वो टैक्स पेयर के ऊपर आएगा। और टैक्स पेयर भारत में हम आपको बता दें one of the highest tax already दिया जाता है। भारत में एक आम आदमी आज के डेट में one of the highest tax देता है। तो सरकार का कहना है ऑलरेडी आम आदमी टैक्स बर्डन में है, हम उसके ऊपर और टैक्स नहीं डाल सकते इस डिमांड को पूरा करने के लिए। अब दोनों लोग अपनी अपनी जगह पर सही हैं, उनकी भी डिमांड सही है, इनकी डिमांड ये, क्योंकि वो गल, किसान गलत नहीं कह रहे, उनका कहना है भाई दो तरीके हैं, आप दूसरा वाला तरीका चुनिए, आप पहला वाला तरीका क्यों चुनते आ रहे हैं। अब सुनिएगा, फिर इनका कहना है कि आप सारी की सारी क्रॉप्स पे दीजिए, आपने जैसे बाईस फिक्स रखी हुई है, आप जितनी भी क्रॉप्स होती हैं उन सब पे दीजिए।
फिर ये कहते हैं, अब तीसरी चीज ये सुनिएगा, एक और चीज यहां बता दें, इनका ये कहना है लीगल गारंटी तो दीजिए ही दीजिए। अगर सरकार के पास में एक बड़ा चैलेंज है, सरकार का पॉइंट है वो एक ये है कि अगर हमने लीगल गारंटी दे दी कि हम अब साहब आपसे सारा अनाज खरीद लेंगे एमएसपी के अंतर्गत, तो इन तो किसान लोग जो हैं, ऐसा हो सकता है कुछ किसान ऐसा करें कि उनको पता है कि सरकार सारा का सारा जो, जो भी उनसे जो भी उन्होंने पैदा किया सारा सरकार खरीद लेगी। तो अब आप एक ऐसी सिचुएशन सोचिए जहां पर मुझे पता है कि मैं जितना भी पैदा करूंगा सब सारा माल बिक जाएगा, तो मैं जरूरत से भी ज्यादा पैदा करने लगूंगा ना। क्यों? मुझे पता है सारा माल बिक जाएगा, क्योंकि खरीदार बायर हमेशा खड़ा हुआ है। जबकि हर बिजनेस का एक प्रिंसिपल है कि बायर को सेलर ढूंढना पड़ता है। अगर मैं मैं सेलर हूं तो मुझे सेलर को बाय, मतलब सेलर को बायर ढूंढना पड़ता है। मैं ढूंढूंगा कि मेरा सामान कौन लेगा, तभी मैं अपने दाम कम रखूंगा, कम दाम करूंगा, ताकि भाई कौन कौन मेरा उस, उस दाम पे मेरा सामान लेने के लिए कुछ लोग अवेलेबल हों। लेकिन अगर ये मैंडेटरी हो गया कि आपने जितनी भी फसल करी और जो भी फसल करी हम वो सारी फसल खरीद लेंगे, तो फिर ये क्या हुआ, सरकार एक परमानेंट बायर बन जाएगी जो कि मजबूर है कि उसको सामान खरीदना ही खरीदना पड़ेगा। तो उस केस में कहना यह है कि भाई इसमें तो कुछ किसान ऐसा भी कर सकते हैं कि भाई बहुत ही ज्यादा एक कोई प्रोड्यूस पैदा करना शुरू कर दें, क्योंकि उनको पता है कि भाई ये सामान जो है ये बिक सकता है पूरा का पूरा। यहां पर एक पॉइंट ये भी आता है, लीगली बाइंडिंग अगर हो जाता है तो। अच्छा, फिर आता है, अब यह भी कहना है कि देखिए अभी तक जो हम लोग करते हैं, अभी तक हम लोग यहां पर कितने गुना करते हैं, डेढ़ गुना करते हैं। अब यह कहना है कि साहब आप इसको भी बढ़ाइए, ये डेढ़ गुना नहीं, ये और ज्यादा होना चाहिए, एमएसपी का लेवल और ज्यादा होना चाहिए ताकि किसानों को प्रॉफिटेबिलिटी हो। चौथी डिमांड जो यहां पर आ रही है किसानों की वो ये है, पेंशन होनी चाहिए। उनका यह कहना है कि देखिए हर सेक्टर में पेंशन होती है, तो किसानों के लिए भी सरकार को अपने पास से कुछ पेंशन देनी चाहिए कि जब वो अपने काम करने की स्थिति में ना रहें तो वो पेंशन उनको रेगुलर पेंशन मिलती रहे। सरकार का कहना यह है कि देखिए कंट्री में मेजॉरिटी ऑफ the workforce आज भी ये किसानी में इन्वॉल्व है, और देश के अगर 50-60% लोगों को अगर हमने पेंशन देना शुरू करा तो पैसा है ही, इतना पैसा आ ही नहीं सकता कि इतने 150 करोड़ की जनसंख्या में से 50-60% लोग जो हैं वो एग्री, क्योंकि आप जानते हैं हमारे वहां आज भी एग्रीकल्चर बैक्ड इकोनॉमी, अब हम धीमे धीमे सर्विस सेक्टर पे अब हम जा रहे हैं, सर्विस और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे अब हम जा रहे हैं, तो इतने सारे लोग एग्रीकल्चर से डायरेक्टली इनडायरेक्टली लिंक्ड हैं, तो उनको पेंशन नहीं दी जा सकती, क्योंकि अगेन वो बर्डन कहां पर आएगा, वो बर्डन आएगा यहां पर स्टेट के ट्रेजरी के ऊपर बर्डन आएगा, और ट्रेजरी भरी कहां से जाएगी, टैक्स पेयर के पैसे से, और टैक्स पेयर ऑलरेडी बर्डनड है। एक बहुत अच्छी डिमांड है किसानों की, वो बहुत सही डिमांड है कि एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। स्वामीनाथन कमेटी 2004 में, वही M S Swaminathan, father of green revolution, वो गठित करी गई थी। तो उसमें यह बोला गया कि आपको कम से कम, उन्होंने इसमें यह बोला यह गया कि भाई आपको एग्रीकल्चरल इन्वेस्टमेंट बढ़ाना चाहिए, मतलब एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट बढ़ाना चाहिए, एग्रीकल्चरल रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्टमेंट बढ़ाना चाहिए सरकार को, ताकि किसानों को वहां से फायदा हो सके। जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे किया गया था, किसानों को बहुत अच्छा फायदा हुआ था। तो ये एक सारी कुल मिलाकर के ये समरी है जो इस समय डिमांड्स फार्मर्स की हैं। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा, ये पूरा इशू आपको समझ आ गया होगा क्यों है। सरकार एक तरफ कह रही है कि पैसे की कमी है, किसान एक तरफ कह रहे हैं कि भाई ये मैंडेटरी चीजें ये होनी चाहिए, और इन दोनों के बीच में ही टसल बनी हुई है और ऐसा कोई भी लेना देना पिछले वाले इवेंट से, यानी 2020-21 में जो हुआ था उससे कोई लेना देना नहीं है। उम्मीद है आप ये सब कुछ बढ़िया से समझ गए होंगे। आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, आपको क्लैरिटी हो चुकी है पूरी की पूरी, ये जरूर बताइएगा नीचे कॉमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए thank you so much, all the best, और ऐसे ही पढ़ते रहिए और लैब से जुड़े रहिए। All the best.